हेलो दोस्तों, आपका S S BISHT class में स्वागत है। आज हम टेंस पढ़ेंगे, उसके बेसिक्स पढ़ेंगे और आइडेंटिफिकेशन और करेक्शन पढ़ेंगे और हम उसमें थोड़ा जानेंगे एक्टिव और पैसिव के बारे में। तो चलिए हम शुरू करते हैं।
Tense, it is a verb form which refers to some specific point in time. तो हमने यहाँ से क्या पढ़ा है, जो टेंस होता है it is a verb form which refers to some specific point in time. मतलब ये जो होता है ये वर्ब की फॉर्म होती है जो रेफर करती है कोई स्पेसिफिक पॉइंट टाइम में। कहने का अर्थ जो टेंस होता है वो हमारी वर्ब की फॉर्म होती है। जो वर्ब होता है उसकी अलग अलग फॉर्में होती हैं, जो अलग अलग फॉर्में होती हैं वो अलग अलग टाइम को दर्शाती हैं। अब हम आगे चलते हैं। अब जो ये हमने वर्ब पढ़ा है इसमें वर्ब क्या होता है। वर्ब वैसे हमने प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब में पढ़ रखा है। वर्ब जो होती है तीन प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है हमारी वो, डूइंग, बीइंग और हैपनिंग। लेकिन अभी हम यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं, जो वर्ब होती है उसको हम एक्टिविटी से दिखा रहे हैं। किससे दिखा रहे हैं हम वर्ब को? एक्टिविटी से दिखा रहे हैं। तो एक्टिविटी में हम क्या कह रहे हैं, जो एक्टिविटी है वो हमारी एक तो होगी डूइंग वाली और दूसरी कौन सी होगी हमारी हैपनिंग वाली। तो हमने वर्ब को किससे दिखा दिया, एक्टिविटी से दिखा दिया। तो एक्टिविटी क्या होगी हमारी, डूइंग और हैपनिंग वाली। आगे हम चलते हैं। अब हम इसमें जो वर्ब है, वर्ब में हम देखते हैं कि भाई जो ये एक्टिविटी है वो हम किस किस तरह से दिखा सकते हैं। तो हमने बोला एक हम नॉर्मल वर्ब ले लेते हैं, जैसे हमने बोला गो, तो हमने गो ले लिया। अब हमें पता है प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब में भी हमने पढ़ा हुआ है क्या, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में भी ये कौन सी है, बेस फॉर्म है। कौन सी फॉर्म है ये, बेस फॉर्म है। अब हम इसकी दूसरी ले लेते हैं, ये हो गया हमारा गोज। हमने इसमें क्या ला दिया, ई एस ला दिया। ये भी हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही है, लेकिन हम इसे बेस फॉर्म ना बोल के क्या बोलेंगे, सिंगुलर फॉर्म। कौन सी फॉर्म बोलेंगे हम, सिंगुलर फॉर्म बोलेंगे। तो हमने इसे गो से ले रखा है। गो जो होती है वो हमारी बेस फॉर्म होती है, तो हमने गो ले लिया। अगर इसमें हमने ई एस या एस लगा दिया तो वो क्या हो जाएगी, हमारी सिंगुलर फॉर्म हो जाएगी। लेकिन दोनों ही लेकिन दोनों ही हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है। जैसे हम एक एग्जांपल यहाँ ले लेते हैं, जैसे हमने बोला ईट, क्या ले लिया हमने, ईट ले लिया। तो ये जो होती है ये है हमारी बेस फॉर्म। क्या है ये, हमारी बेस फॉर्म है। अब हम यहाँ पे इसकी ड्राइव्ड फॉर्म ले लेते हैं। जैसे हमने लिया ईट, एट, ईटन, ईटिंग, ये सारी होती है हमारी ड्राइव्ड फॉर्म। कौन सी फॉर्म होती है ये सारी हमारी ड्राइव्ड फॉर्म होती है। तो हमने इन सबको ड्राइव्ड फॉर्म ले लिया। और बेस फॉर्म कौन सी है हमारी, ये ये हमारी बेस फॉर्म है। और जितनी भी ये लिखी हुई हैं ये सब हमारी कैसी हैं, ड्राइव्ड फॉर्म है। अब हम क्या समझा हमने इस पूरे को जानने के बाद में कि भाई जो टेंस होता है एक तो वर्ब की फॉर्म होती है जो अलग अलग टाइम को दिखाती है, और दूसरा क्या है, जो टेंस होता है हम वर्ब को नहीं वर्ब की फॉर्म को कहते हैं। तो हम यहाँ से क्या समझ रहे हैं, जो टेंस होता है वो वर्ब नहीं वर्ब की फॉर्म को कहते हैं। तो अब हमने यहाँ से एक और चीज़ क्या करनी, जो टेंस होता है वो वर्ब को नहीं कहते हैं हम। कहीं आप मान लो कि वर्ब को टेंस कहते हैं, हमने ये नहीं बोला, हम बोल रहे हैं जो टेंस होता है वो वर्ब को नहीं वर्ब की फॉर्म को कहते हैं। जो अलग अलग टाइम के हिसाब से अलग अलग वर्ब की फॉर्म लिखी जाती है उसे हम टेंस कहते हैं। अब आपने जैसे पढ़ा होगा, हमने क्या पढ़ा था, जैसे बी की फॉर्म पढ़ी थी, ये बी की फॉर्म पढ़ी थी हमने, बी की फॉर्म हमने क्या बोला था, ये था हमारा बेस फॉर्म। कैसी थी ये? बेस फॉर्म थी। अगर हम इसे अलग अलग लिखना है, जैसे हमने लिखा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो बी की फॉर्म वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में क्या होती है, is M R, और वर्ब की सेकंड फॉर्म में क्या होगी, ये वॉज वर, और अब ये वर्ब की थर्ड फॉर्म में क्या होगी, ये होगी हमारी बीन। एक हमारी वर्ब की I N G form भी इसमें, वर्ब की I N G form भी आती है, उसे क्या लिखेंगे हम, बीइंग लिख देंगे। तो ये हमारी हमने प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब में भी ये पढ़ा हुआ है, तो आप वहां से भी रिवीजन कर सकते हैं। कुल मिला के हम क्या पढ़ रहे हैं, जो हम टेंस पढ़ रहे हैं वो वर्ब की फॉर्म है जो अलग अलग टाइम के हिसाब से पढ़ रही है। तो हम अब टाइम को कैसे अलग अलग हिसाब से टाइम को कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं हम, तो टाइम को एक्सप्रेस करने के लिए हम दो वे होती हैं हमारे पास। कौन कौन से तरीके होते हैं, दो तरीके होते हैं। तो टाइम को एक्सप्रेस कैसे कैसे कर सकते हैं, पहला तो होता है हमारा पॉइंट के हिसाब से, किसके हिसाब से, पॉइंट के हिसाब से। दूसरा हमारा क्या होता है, ड्यूरेशन के हिसाब से। किसके हिसाब से होता है हमारा, ड्यूरेशन के हिसाब से होता है। तो जो पॉइंट होता है कैसे लिखेंगे हम, जैसे हमने लिख दिया फाइव पी एम, क्या लिख दिया, फाइव पी एम लिख लिया। और ड्यूरेशन को कैसे लिखेंगे, फाइव आवर्स, ठीक है। ये हमारा पॉइंट हो गया, ये ड्यूरेशन हो गया। तो आप समझ सकते हो क्या, अगर हम पॉइंट लेंगे तो हमारा होएगा पाँच पी एम और ड्यूरेशन लेंगे तो पाँच घंटे। मतलब जो पॉइंट होता है एकदम एग्जैक्ट पॉइंट होता है। ये क्या होता है, हमारा एग्जैक्ट पॉइंट होता है, बिल्कुल एग्जैक्ट पॉइंट जो हमारा होता है। और ये जो ड्यूरेशन होता है ये होता है हमारा अंतराल, जिस बीच हमारा वो काम हुआ है, ठीक है। तो ये होता है हमारा ड्यूरेशन और ये होता है हमारा पॉइंट। तो हमने क्या बोला, जो टाइम होता है उसे एक्सप्रेस करने के लिए हम क्या करते हैं, पॉइंट और ड्यूरेशन में लेते हैं। टाइम को एक्सप्रेस करने के लिए हम पॉइंट और ड्यूरेशन लेते हैं, और वो होता है हमारा पाँच बजे और पाँच आवर्स। अगर हम पॉइंट लेंगे तो हमारा क्या होगा, पाँच बजे होंगे, और अगर ड्यूरेशन लेंगे तो क्या होगा, हमारा पाँच आवर्स होगा। अब हम आगे चलते हैं। अब जो हम ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे, जो टेंस पढ़ेंगे, जो हम इंग्लिश पढ़ेंगे, उसमें हमारी दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। जो भी हम कॉम्पिटिशन लेवल की तैयारी कर रहे होते हैं उसके लिए दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है जब हम एरर ढूंढते हैं या कुछ भी चीज़ हम कर रहे होते हैं क्या। अब वो जो दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं क्या क्या होती हैं, वो होती है हमारी, पहला होता है नंबर वन आइडेंटिफिकेशन। क्या होती है हमारी, आइडेंटिफिकेशन। नंबर दो हमारा क्या होता है, करेक्शन। क्या होता है हमारा, करेक्शन होता है। तो हमने क्या बोला, दो चीज़ें हमारी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, कौन कौन सी, एक तो होती है हमारी आइडेंटिफिकेशन, दूसरी होती है हमारी करेक्शन। तो हमने जो ये आइडेंटिफिकेशन, उससे क्या होता है, आइडेंटिफिकेशन का मतलब होता है, मान लीजिए जैसे आप कभी बाजार में जा रहे हो तो आपको किसी से सामान लेना है, आपकी मम्मी ने बोला है भाई इस आदमी से सामान लेके ले आना आप, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, पहले हम उसे आइडेंटिफाई करेंगे। तो ऐसे ही आपके पेपर में भी होता है कि यदि आपको कोई एरर ठीक करनी है तो पहले तो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि भाई वो एरर है भी या नहीं है, और वो क्या चीज़ है, वो नाउन है, प्रोनाउन है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, या फिर वो क्या चीज़ है।
अगर वो अपना नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, ये आप समझ चुके हो, तो फिर उसको उसकी सही जगह पे बिठाना है। कहाँ बिठाना है? उसकी सही जगह पे। तो सबसे पहली बात होती है आइडेंटिफिकेशन, कि आप समझ सको कि भाई ये नाउन है, प्रोनाउन है, क्या है, ठीक है। तो हम ये जो आइडेंटिफिकेशन होती है वो क्या होती है, वो हम समझते हैं वॉइस और नरेशन से। किससे समझते हैं वो? हम वॉइस और नरेशन से समझते हैं। और जो करेक्शन होता है, जब आप समझ लोगे कि भाई ये जो वॉइस है वो एक्टिव वॉइस है या पैसिव वॉइस है, या फिर आप समझ सकोगे कि वो जो नरेशन है वो हमारी डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट नरेशन है, तो आप उसे फिर करेक्ट कर सकते हो। अगर वो सही नहीं है, जो हमारा वॉइस है जो पैसिव है वो एक्टिव की जगह आ रहा हो, या फिर जो एक्टिव वो पैसिव की जगह आ रहा हो, या फिर जो नरेशन है वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट में आ रही हो और इनडायरेक्ट डायरेक्ट में आ रही हो, तो हम उसे ठीक करेंगे। तो उसके दूसरा बात क्या आती है, हमारी करेक्शन आती है। अब हम करेक्शन किस किस में देखते हैं? करेक्शन में ही हम पढ़ते हैं टेंस, मूड और कंडीशनल। ये हम करेक्शन में ही पढ़ते हैं क्या कि भाई टेंस, मूड और कंडीशनल, ये हमारा सब किस में आता है? करेक्शन में ही आता है। तो हमने क्या बोला, आइडेंटिफिकेशन में हम सबसे पहले आइडेंटिफाई करेंगे कि भैया हमारा ये वॉइस है या नरेशन है, और अगर वॉइस भी है तो कौन सा है हमारा, ये हमारा एक्टिव वॉइस है या फिर हमारा पैसिव वॉइस है। और अगर हमारा नरेशन भी है तो हम कैसे देखेंगे ये हमारा डायरेक्ट नरेशन है या हमारा इनडायरेक्ट नरेशन। उसके बाद में हम उसको ठीक करेंगे। ठीक कैसे करेंगे? उसमें हमारी टेंस की दिक्कत हो सकती है, उसमें हमारी मूड की दिक्कत हो सकती है, उसमें हमारी कंडीशनल की दिक्कत हो सकती है। अभी हम केवल टेंस के बारे में पढ़ रहे हैं। किसके बारे में पढ़ रहे हैं? टेंस के बारे में। मूड और कंडीशनल के बारे में हम अगले लेक्चरों में जानेंगे। तो अब हमने जो ये पढ़ा है वॉइस, नरेशन, इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं ताकि आपको कुछ समझ में आ जाए। जैसे हमने लिखा, एक सेंटेंस लिखते हैं हम ए, हमने लिखा he had some money. हमने बोला ये डायरेक्ट है, कैसी स्पीच है ये? हमारी डायरेक्ट स्पीच है। तो अब हमें इसे इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करना है। किस में कन्वर्ट करना है? इनडायरेक्ट में। तो अगर हम इसे इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे लिखेंगे? जो हमारा सब्जेक्ट है हमने तो उसे लिख लिया ही। अब ये क्या है हमारा, जो भी हमारा ये लिखा हुआ है ये कौन से टेंस में? तो हमने बोला ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है। कौन से टेंस में हमारा है? पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। ऐसा क्यों है पास्ट इंडेफिनिट टेंस में? हमने पहले बोल रखा था क्या, जो है वो होता है, क्या होता है, है होता है, ये हमारी बेस फॉर्म होती है। ये कैसे पढ़ा हमने? ये हमने प्राइमरी ऑक्सिलरी के चैप्टर में डिस्कस करा हुआ है। तो अगर आपको ये नहीं पता तो पहले आप वो चैप्टर देख लेना प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब का, उससे आपको समझ में आ जाएगा। तो हमने पढ़ा हैव जो होता है हमारी बेस फॉर्म होती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कौन सी होती है हमारी? हैज या have. Verb की सेकंड फॉर्म कौन सी होती है हमारी? हैड होती है। और वर्ब की थर्ड फॉर्म कौन सी होती है हमारी? फिर से हैड होती है। और इन दोनों में डिफरेंस भी मैंने उसमें आपको बता रखा था, तो आप आगे वो नहीं पता तो पहले आप उस वाले चैप्टर को देख लीजिए। तो हमने क्या बोला, ही सब्जेक्ट है तो हमने ही लिख दिया। अभी हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, क्यों? क्योंकि हमारी ये वर्ब की सेकंड फॉर्म आ रही है। क्या आ रही है? वर्ब की सेकंड फॉर्म आ रही है। अब ये वर्ब की सेकंड फॉर्म ये वाली है, वर्ब की सेकंड फॉर्म हमारी ये वाली है। हमने थर्ड वाली क्यों लिखी? क्योंकि अगर हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लेते, वर्ब की थर्ड फॉर्म लेते तो उसके साथ में हेल्पिंग वर्ब लगनी जरूरी थी, लेकिन यहाँ पे कहीं पे भी हेल्पिंग वर्ब नहीं आ रही है। कहीं पे भी देखिए, यहाँ पे कहीं पे हेल्पिंग वर्ब आ रही है हमारी? नहीं, यहाँ पे कहीं पे भी हेल्पिंग वर्ब नहीं आ रही। तो इसे हमने क्या बोला, वर्ब की सेकंड फॉर्म बोला। और आपको पता होना चाहिए क्या, जब भी हम डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करते हैं तो हम क्या करते हैं, पास्ट इंडेफिनिट टेंस को पास्ट परफेक्ट टेंस में बदल देते हैं। किसमें बदल देते हैं? पास्ट परफेक्ट टेंस में बदल देते हैं। तो ये आपको चीज़ पता होनी चाहिए, जब भी हम इनडायरेक्ट को डायरेक्ट में करेंगे तो हम क्या करेंगे, जो हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस है उसे किस में बदल देंगे, पास्ट परफेक्ट टेंस में बदल देंगे। तो हमने क्या बोला, जो हैड है उसको हमने फिर से क्या लिख दिया, हैड लिख दिया, क्योंकि वर्ब की जो है थर्ड फॉर्म भी यही होती है। और उसके बाद में फिर से हमने क्या लिखा, एक और हैड लिखा। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि हैड के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। क्या आती है? वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। तो हमने लिखा he had had some money. तो हमने क्या लिख दिया, ये डायरेक्ट स्पीच थी, इसे इनडायरेक्ट स्पीच में लिख दिया। अब आप में से बहुत से लोग इसे अगर पेपर में आ गया he had had some money तो इसे गलत मारेंगे, जबकि ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल सही है कि जो हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस था हमें उसे किस में बदल दिया, पास्ट परफेक्ट टेंस में। किस में बदल दिया हमने, पास्ट परफेक्ट टेंस में हमने उसे बदल दिया। अब हम आगे चलते हैं, हम और चीज़ समझते हैं क्या जो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है वो दो तरीके से काम करती है। हम क्या देखते हैं, जो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है वो दो तरीके से काम करती है। क्या, एक तो करती है वो हमारी परफेक्ट में, किस में करती है, परफेक्ट टेंस में करती है। दूसरा हमारा किस में करती है, वो पैसिव में। ये चीज़ याद रखना बड़ी इंपॉर्टेंट है। हम क्या बोल रहे हैं, जो वर्ब की थर्ड फॉर्म है वो दो तरीके से काम करती है। एक तो परफेक्ट टेंस में काम करती है, हमने ये नहीं बोला प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, हम सबके ही परफेक्ट टेंस बोल रहे हैं। और दूसरा क्या बोला हमने, पैसिव। क्या बोला दूसरा हमने, पैसिव। तो परफेक्ट में क्या काम करती है, इसके साथ में हेल्पिंग वर्ब होती है और वर्ब की कौन सी फॉर्म होती है, थर्ड फॉर्म। तो ये क्या कहलाता है हमारा, परफेक्ट टेंस कहलाता है। अब पैसिव में कैसे काम करती है, बी प्लस में वर्ब की क्या होती है, थर्ड फॉर्म होती है। बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। और ये जो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है मेन वर्ब भी होती है। क्या होती है, मेन वर्ब होती है। और ये जो बी होती है, बी का मतलब आपको बता रखा है क्या होता है, बी का मतलब is, am, are, was, were और क्या आएगा, बीन। लेकिन यहाँ पे हमारा बीन कभी कभी आता है, तो हम क्या देखेंगे कि भाई is, am, are, was, were और बीन, इन सब के साथ में अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए, इन सब के साथ में अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए तो हमारा क्या होगा, ये पैसिव होगा। ये हमने प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब में भी बता रखा है। अब हम आगे देखते हैं क्या कि हम देख लेते हैं क्या कि हम एक सेंटेंस लिखते हैं, number one, it hurt me. हमने लिखा है it hurt me, तो ये हमारा कैसा है, पहले हमें देखना पड़ेगा भाई ये एक्टिव है या पैसिव है। तो हमने बोला हर्ट, देखते हैं हम ये क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में, सेकंड फॉर्म में, थर्ड फॉर्म में। तो हम यहाँ से क्या देखते हैं, जो हर्ट होता है वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी वही होता है, और जो हर्ट होता है वो वर्ब की सेकंड फॉर्म भी वही होता है, और जो हर्ट होता है वो वर्ब की थर्ड फॉर्म भी वही होता है। अब हम कैसे पहचानेंगे कि ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है या सेकंड फॉर्म है। अब हम बोलते हैं क्या, जो वो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, ये जो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है ये बिना हेल्पिंग वर्ब के नहीं आती। क्या नहीं आती, बिना हेल्पिंग वर्ब के कभी नहीं आएगी। हमें पता है जो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है बिना हेल्पिंग वर्ब की नहीं आएगी, तो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब तो कोई है ही नहीं। हमने दिख रहा है क्या यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है? हमने बोला नहीं, यहाँ पे तो कोई हेल्पिंग वर्ब है ही नहीं, तो हमने बोला ये तो अब आ नहीं सकती यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में क्या क्या बचा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और वर्ब की सेकंड फॉर्म। अब हमने बोला ये जो वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है कभी भी एस ई I S के नहीं आती। क्या नहीं आती? एस ई I S के कभी नहीं आएगी। मतलब कि भैया इसमें एस ई I S कभी नहीं होना चाहिए, बेसिक वो ही हो, सी हो, इट हो, दे हो। यहाँ से क्या समझाना चाह रहा हूँ, आपने पढ़ा होगा क्या, ही सी it, इनके साथ में क्या होता है, वर्ब के साथ में एस ई I S आता है। अगर आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लिख रहे हो, किसमें लिख रहे हो, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में अगर कोई भी सेंटेंस लिख रहे हो तो क्या लिखोगे आप, वर्ब के साथ में एस ई I S जरूर लगाओगे। क्या लगाओगे, वर्ब के साथ में एस ई I S लगाओगे। लेकिन दे, we, you, इसमें हम एस ई I S लाते हैं, हमें क्या लिखते हैं, बेस फॉर्म लिखते हैं। क्या लिखते हैं, बेस फॉर्म लिखते हैं किसमें, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सेम। तो हम यही समझाना चाह रहे हैं, यदि हमारा ही सी it हो और हमारी क्या हो, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हो, तो हमारा क्या लगेगा, एस ई I S लगेगा। तो हमारा एस ई I S तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लगता है, किसमें लगता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में क्या लगता है, एस या ई एस लगता है। लेकिन क्या हमें वर्ब की सेकंड फॉर्म में एस ई I S लगेगा? हमने कहा नहीं, इसमें तो एस ई I S नहीं लगेगा, तो इसमें एस ई I S तो नहीं लगेगा। तो हमने बोला अब हम देख लेते हैं it. It क्या है हमारा, इसके साथ में एस ई I S आता है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में? हमने बोला हाँ, इसके साथ में तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में देखिए एस ई I S आता है। लेकिन क्या यहाँ पे एस ई I S आ रहा है? हमने बोला नहीं, ये बिल्कुल नहीं आ रहा है। तो हमने बोला ये तो हमारा क्या हुआ, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में नहीं रहेगा, फिर क्या बचेगा ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस। तो मतलब ये क्या है हमारा, पास्ट इंडेफिनिट टेंस। ये हमने कैसे पहचाना कि भाई अगर ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती तो इसके साथ में एस ई I S जरूर आता, क्योंकि इट है इसमें जो सब्जेक्ट है हमारा, जो सब्जेक्ट है हमारा वो क्या है हमारा, इट है। और अगर ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती तो इसके साथ में हर्ट्स होता, लेकिन ऐसा तो नहीं है, ये हमारा गलत हो गया। उसके बाद में ये हमारा वर्ब की थर्ड फॉर्म क्यों नहीं कहला रहा है, हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म इसलिए नहीं कहला रहा है क्योंकि इसके साथ में कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं आ रही है। अब उसके बाद में बचा क्या, वर्ब की सेकंड फॉर्म, और वर्ब की सेकंड फॉर्म होती तो क्या होता है, हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस होता है। अब हमने बोला ये हमारा एक्टिव है, क्या है ये हमारा एक्टिव है, तो आप इसे हमें किस में चेंज करना है, पैसिव में चेंज करना है। किस में चेंज करना है, पैसिव में। तो मैं यहाँ दो सेंटेंस लिखता हूँ, देखता हूँ कि आप में से कौन सा हमारा सही बताएगा कि भाई पैसिव में कौन सा है। मतलब अगर हम एक्टिव में हमारा लिखा हो it hurt me, तो कैसे हमारा पैसिव में चेंज होएगा। तो हम लिखते हैं, हमने क्या बोला कि क्या क्या चीज़ होती है, जो सब्जेक्ट होता है ये क्या है हमारी मेन वर्ब है और ये क्या है हमारा ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट किसका रिप्लाई होता है, हुम का या व्हाट का रिप्लाई होता है। ये हमने पहले ही अपने बेसिक English Grammar के लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको अभी तक ये नहीं पता हुम व्हाट का रिप्लाई हमारा ऑब्जेक्ट होता है, what kind of और विच का रिप्लाई हमारा एडजेक्टिव होता है, तो पहले आप हमारे बेसिक English Grammar के लेक्चर पे चले जाइए, उसे कंप्लीट देखिए, क्योंकि ये चीज़ समझने से पहले आपको वो चीज़ समझनी पड़ेगी। और अगर आपको वो चीज़ समझ में आ गई हमारी बेसिक English Grammar के लेक्चर, तो आपको ये चीज़ बड़ी आराम से समझ में आ जाएगी। तो हमने ये एक्टिव से पैसिव में बदलने का क्या समझा रखा था, जो ऑब्जेक्ट होता है वो हमारा सब्जेक्ट बन जाता है, जो मी होता है वो हमारा ऑब्जेक्टिव केस होता है, और आई जो होता है उसका सब्जेक्टिव केस होता है। तो हमने क्या लिखा, आई लिख दिया, हमने आई लिख दिया। अब जो हर्ट है उसको पैसिव में कैसे लिखेंगे, हमने बोला बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखते हैं। क्या लिखते हैं, बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म।
और जो पैसिव होता है, पैसिव में बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखते हैं। और हमारे जो एक्टिव होता है वो किस में है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, तो पैसिव भी हमारा पास्ट में बनेगा। तो यहाँ पे आई के साथ में वॉज या वर आना है, क्योंकि बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। क्या होती है, बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। और बी के साथ में क्या आता है, is M are was were या बीन। अब यहाँ पे is M R तो आ नहीं सकता क्योंकि भैया हमारे ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है। किसमें है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। तो हमें इसे किस में लिखना है, पास्ट में लिखना पड़ेगा। तो वॉज या वर में से कोई सा आएगा, और हमारे यहाँ पे क्या आएगा, वॉज आएगा। क्या आएगा, वॉज आएगा, क्योंकि आई के साथ में क्या आता है, वॉज होता है। I was hurt, verb की थर्ड फॉर्म भी हमारी क्या होती है, हमने यहाँ देखा है ना, जो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है वो भी हमारी क्या होती है, हर्ट ही होती है। I was hurt. अब उसके बाद में क्या होता है, हमारा जो सब्जेक्ट होता है वो क्या बन जाता है, ऑब्जेक्ट नहीं, वो क्या बनता है, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। तो हम क्या लिखेंगे, बाय लिखेंगे। उसके बाद में क्या लगा देंगे, इट लगा देंगे। तो I was hurt by it, ऐसा पेपर में आपके आएगा और आपको ठीक करना पड़ेगा। एक और हम सेंटेंस ले लेते हैं क्या, अब हम दूसरा सेंटेंस देख लेते हैं, it hurts मी। अब हम पहले सबसे पहले ये देखते हैं कि ये जो हमारा सेंटेंस हमने लिखा है ये एक्टिव में या पैसिव में है। अगर एक्टिव में तो पैसिव में बदलना पड़ेगा और पैसिव में है तो एक्टिव में बदलना पड़ेगा। तो हम दो सेंटेंस लिख लेते हैं इसके नीचे, I was hurt by it, I am hurt by it. तो हमने ये दो सेंटेंस लिख लिए। तो पहले तो हम देखते हैं कि भाई ये जो हमारा सेंटेंस हमने लिख रखा है ये किस में है, एक्टिव में या पैसिव में। तो हम देख लेते हैं यहाँ पे बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म जरूर आनी चाहिए अगर हमारा ये पैसिव में हो। किस में हो, पैसिव में हो तो बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है। हमने देखा यहाँ पर तो कहीं भी बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं आ रही है, तो हमारा ये किस में है, एक्टिव में है। किस में है ये हमारा, एक्टिव में। उसके बाद में हमारे जो ये नीचे लिखे हुए हैं दोनों क्या है, हमारे पैसिव हैं। किस में बदले हुए हैं, ये हमारे पैसिव में बदले हुए हैं। ऐसा कैसे पता चला हमें पैसिव में, क्योंकि यहाँ पे बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है, यहाँ भी क्या आ रही है, बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है। तो हमने देखा ये जो हमारा ऊपर वाला एक्टिव है इसे नीचे पैसिव में कौन से में बदलेंगे, ए या बी में से। तो हम सेंटेंस देखते हैं। हमने बोला जो हर्ट होता है, हर्ट हर्ट हर्ट, हमने क्या पढ़ा था, हर्ट हर्ट और जो हर्ट होते हैं ये तीनों ही जो होते हैं, ये दो तीनों ही जो होती हैं वर्ब की फर्स्ट सेकंड और थर्ड फॉर्म तीनों सेम होती है। फर्स्ट भी सेम, सेकंड भी सेम और थर्ड भी सेम। तो अंतर क्या होता है, जो ये हर्ट होता है वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, इसके साथ में हेल्पिंग वर्ब जरूर आती है, और ये जो वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है हर्ट, इसके साथ में कभी भी एस I S नहीं आता, बेशक ही हो, सी हो, इट हो, कुछ भी हो, एस I S नहीं आएगा। लेकिन जो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है इसमें एस ई I S जरूर आता है अगर ही सी इट हो तो। हमने बोला इट है हमारा और उसके साथ में एस ई I S आ रहा है, तो हमारे कौन सा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है या पास्ट इंडेफिनिट है। हमने बोला ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो ये क्या है हमारा, प्रेजेंट इंडेफिनिट है। अगर हमारा प्रेजेंट का टेंस है तो हमारे जो पैसिव भी बनेगा वो भी प्रेजेंट में बनेगा। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। क्या, यदि हमारा एक्टिव प्रेजेंट में हो, मतलब present tense में हो, तो जो हमारा पैसिव होगा वो भी हमारा किस में बनेगा, प्रेजेंट में बनेगा। ये याद रखना बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्या, यदि हमारा एक्टिव प्रेजेंट में होगा तो पैसिव भी हमारा किस में बनेगा, प्रेजेंट में बनेगा। तो हमने देखा ये तो हमारा पास्ट में बन रहा है, तो ये हमारा गलत हो गया क्योंकि वॉज तो वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है। अब दूसरा क्या, हमारा एम जो है वो किस में बन रहा है, वो बन रहा है हमारा प्रेजेंट में, तो हमारा ये सही ही है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट बात क्या लिखी, वॉइस जब भी हम चेंज करते हैं ना, जब भी हम वॉइस को एक्टिव से पैसिव में बदलते हैं, किस में बदलते हैं, एक्टिव से पैसिव में बदलते हैं, तो कभी भी हमारा टेंस चेंज नहीं होगा। एक्टिव को जब भी हम पैसिव में बदलते हैं तो कभी भी हमारा टेंस चेंज नहीं होगा। ये बात आपको समझनी है, ठीक है। अगर आपका यहाँ पे प्रेजेंट में है, किसमें है ये हमारा प्रेजेंट में है, तो हमारे यहाँ पर भी किस में रहेगा, प्रेजेंट में रहेगा। केवल अंतर क्या आएगा, बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का अंतर आ जाएगा। अगर हमारा ये पास्ट में है तो भी हमारा जो पैसिव बनेगा वो किस में रहेगा, पास्ट में रहेगा। अंतर क्या आ जाएगा, बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। उसके बाद में मुझे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ पढ़ानी है, क्या कि हमने पढ़ा था प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब, ठीक है। प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब के बारे में मैंने पहले भी पढ़ाया हुआ है, क्या हमने इसका अलग से एक स्पेशली लेक्चर भी लिया हुआ है। अगर आपने हमारे वो लेक्चर नहीं देखे तो पहले उन्हें देख लीजिएगा, ठीक है। तो प्राइमरी में क्या होता है, प्राइमरी में क्या होता है, प्रारंभिक होता है। क्या होता है, प्रारंभिक, ठीक है। उसके बाद में ऑक्सिलरी में क्या होता है, ऑक्सिलरी में होता है हमारा सहायक, और वर्ब में क्या होता है, वर्ब का मतलब हमारा क्रिया होता है, मतलब कोई काम होता है। तो हमने बोला जो प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब होती है, जो शुरुआती सहायक वर्ब होती है, वो क्या होती है, तीन प्रकार से डिवाइड होती है। कौन कौन सी होती है, बी, do और हैव। जो हमारी प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब होती है वो तीन प्रकार से डिवाइड होती है। कौन कौन सी, बी, do और हैव। अब बी do have में क्या क्या समझते हैं हम। बी जो होता है आपको पता है, बी जो होती है हमारी बेस फॉर्म होती है, उसका क्या होता है, is am are was were been होता है, ठीक है। ये is am are was were been होता है। तो हमने बोला जो बी की फॉर्म होती है वो किस में आती है, हमारी कॉन्टिन्यूस में आती है। किस में आती है, हमारी कॉन्टिन्यूस में आती है। जो डू होता है वो हमारी क्या होती है, वो हमारी बेस फॉर्म होती है। उसके साथ में जो उसकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है वो क्या होती है, do does होती है। सेकंड फॉर्म क्या होती है, डिड होती है। थर्ड फॉर्म क्या होती है, डन होती है। तो ये जो डू होती है हमारी सब किस में आती है, ये आती है हमारे इनडेफिनिट में। किस में आती है हमारी, ये इनडेफिनिट में आती है। उसके बाद में हमारी क्या होती है, हैव होती है। हैव जो बेस फॉर्म होती है उसकी क्या होती है, हैज़ have, verb की फर्स्ट फॉर्म होती है। जो वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है वो क्या होती है, हैड होती है। और वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या होती है, वो भी हैड होती है। तो हमने बोला जो ये हैव होती है वो किस में आती है, हमारी परफेक्ट में आती है।
किस में आती है? परफेक्ट में आती है। तो इसी से ही हम टेंस बनाने सीखेंगे। क्या सीखेंगे? इसी से ही हम टेंस बनाने सीखेंगे। कैसे? कि यदि आपको बी बोला जाए, क्या बोला जाए? बी की फॉर्म, तो हम क्या लेंगे? कंटिन्यूस लेंगे। यदि हमें डू की फॉर्म बोली जाए तो हम क्या लेंगे? इंडेफिनिट लेंगे। यदि हमें हैव बोला जाए तो हम क्या लेंगे? परफेक्ट लेंगे। इसके आप उल्टे शब्दों में बोल सकते हो। यदि हमें कंटिन्यूस बोला जाए, कंटिन्यूस में टेंस बोला जाए तो बी की फॉर्म चलेगी, और इंडेफिनिट में बोला जाए तो डू की फॉर्म चलेगी, और आप परफेक्ट में बोला जाए तो किसकी चलेगी? हैव की फॉर्म चलेगी। लेकिन इसमें हमने कहीं भी परफेक्ट टेंस नहीं पढ़ा, ठीक है। क्या नहीं पढ़ा? परफेक्ट। लेकिन हमने इसमें कहीं भी परफेक्ट कॉन्टिन्यूस नहीं पढ़ा। देखिए कंटिन्यूस पढ़ लिया, इंडेफिनिट पढ़ लिया, परफेक्ट पढ़ लिया, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस नहीं पढ़ा। क्या नहीं पढ़ा? Perfect continuous. तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूस कैसे बताएंगे हम कि भाई ये जो परफेक्ट है और कॉन्टिन्यूस है, ये जो दो हैं, परफेक्ट और कॉन्टिन्यूस, ये जो परफेक्ट और कॉन्टिन्यूस, इन दोनों को मिला के हम क्या बना देंगे? परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। ये एक चीज हम बना देंगे इन दो को मिला के। किसको? परफेक्ट और कॉन्टिन्यूस को मिला के हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूस बना देंगे। हम लिखते हैं क्या कि यदि हमारा do, does, did या कोई भी कोई भी मोडाल हो, क्या हो, कोई भी मोडाल हो, उनके साथ में हमेशा क्या आना है, उनके साथ में हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है, और वो जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी वो भी कैसी होगी? बेस फॉर्म होगी। कैसी होगी? बेस फॉर्म होगी। तो हमारे do, does, did या मोडाल के साथ में हमेशा क्या आती है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी हमारी दो प्रकार की होती है, हमारी सिंगुलर भी होती है जिसमें एस एस लगा होता है, तो हम वो नहीं बोल रहे हैं, हम कौन सी बोल रहे हैं? बेस फॉर्म बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? Base form. Base form कौन सी होती है? जो आपको याद होती है। क्या होती है? आपको याद होती है। मतलब जैसे गो हो गया जो बिना एस I S के आती है, जैसे हमारा ईट हो गया, इसमें ईट्स नहीं बोला हमने, क्या बोला? ईट बोला। जो बिना एस ई एस के आती है वो क्या होती है? बेस फॉर्म होती है। तो जब भी हमारा डू आएगा, डज आएगा या डिड आएगा या कोई भी मॉडल आएगा, मॉडल में मतलब सेल, should, may, might, ये कुछ भी आएंगे, तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगा। पेपर में क्या गड़बड़ लेते हैं वो, पेपर में वो did they देते हैं, क्या दे देते हैं? डिड, और बच्चे उसके साथ में क्या ला देते हैं? वर्ब की सेकंड फॉर्म, जो कि हमारा बिल्कुल गलत है। हमने क्या बोला? Do, does, did, modal, ये कुछ भी आएगा तो इन सब के साथ में हमारी क्या आएगी? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, और फर्स्ट फॉर्म भी कौन सी आएगी? बेस फॉर्म आएगी, बिना एस ई एस के आएगी। अब हमने बोला ये जो do does did होते हैं ये किस में आते हैं? तो ये do does did में अफर्मेटिव में नहीं आते हैं। किस में नहीं आते? अफर्मेटिव में नहीं आते हैं। हमने ये बता रखा कि भाई अफर्मेटिव कौन से सेंटेंस होते हैं, असर्टिव कौन से सेंटेंस होते हैं। यदि आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी तो पहले आप उन वाली वीडियो को देख लीजिए जिसमें हमने सेंटेंस को फंक्शन के आधार पर, स्ट्रक्चर के आधार पर कैटेगराइज करेंगे। दो अलग अलग वीडियो बनाई है तो दोनों देख लीजिएगा। तो हमने बोला अफर्मेटिव नहीं आता। अफर्मेटिव हमारा कौन सा सेंटेंस होता है? ये हमारा पॉजिटिव सेंटेंस होता है। कैसा होता है? पॉजिटिव। लेकिन कभी कभार ये अफर्मेटिव में भी आते हैं। हमने ये नहीं बोला कि बिल्कुल ही अफर्मेटिव में कभी नहीं आएंगे, हमने बोला बस अफर्मेटिव में नहीं आते, लेकिन कभी कभार, लेकिन कभी कभार ये अफर्मेटिव में भी आ जाते हैं। किस में आ जाते हैं? अफर्मेटिव में भी आ जाते हैं। और वो कब आते हैं? जब उन पे स्ट्रेस देना हो। क्या देना हो? स्ट्रेस। स्ट्रेस का मतलब होता है जोर देना हो। कभी कभार हमें जोर देना होता है सेंटेंस में, तो वो हमारे किस में आ जाते हैं? अफर्मेटिव सेंटेंस में भी आ जाते हैं। तो हमने क्या बोला, ये जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है ये होती है हमारी डू और डज होती है, और जो वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है ये हमारी डिड होती है। क्या होती है? डिड होती है। लेकिन ये जब भी हेल्पिंग वर्ब होगी तो इनके साथ में कैसी मेन वर्ब आएगी? ये मेन वर्ब जो होगी हमेशा किस में होगी? बेस फॉर्म में होगी। कैसी होगी? बेस फॉर्म मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो ये ध्यान रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। क्या जब भी हमारी do, does, did ये सब आएंगे तो इनके साथ में मेन वर्ब जो होगी वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी क्या होगी? हमारी बेस फॉर्म होगी। ये चीज़ जरूर याद रखिएगा। आगे हम जो देखेंगे वो टेंस को बनाना देखेंगे। किसको बनाना देखेंगे? टेंस को बनाना देखेंगे। तो हम शुरू करते हैं। तो हमारा क्या होता है, पहला हम देखते हैं इंडेफिनिट। क्या देखते हैं? इंडेफिनिट। फिर क्या होता है हमारा, फिर होता है हमारा कॉन्टिन्यूस, फिर क्या होता है हमारा परफेक्ट होता है, और फिर क्या होता है हमारा परफेक्ट कॉन्टिन्यूस होता है। तो हम यहाँ से टेंस का चार्ट बनाना सीखेंगे। टेंस के चार्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है एक बार देख लीजिए। हमने जो अभी अभी थोड़ी देर पहले देखा था क्या, कि जो हमारा होता है बी, do और have. B जो होता है हमारा किस में आता है? कॉन्टिन्यूस में आता है। डू किस में आता है? हमारा इंडेफिनिट में आता है। और जो हैव होता है वो हमारा किस में आता है? परफेक्ट में आता है। तो हमने ये तीन चीज़ें देखी थी, ठीक है। तो इससे ही हमने चौथी चीज़ क्या बनाई थी, अगर परफेक्ट कंटिन्यूस आए तो परफेक्ट और कंटिन्यूस को दोनों को लेके हम क्या बना देंगे, परफेक्ट कंटिन्यूस बना देंगे। तो हम यहीं से ही अब अपना टेंस का चार्ट बनाना सीखेंगे। हम रटेंगे नहीं, हम समझेंगे क्या कि यदि हमारा प्रेजेंट में जो होता है हमारा इंडेफिनिट आता है, क्या आता है? इंडेफिनिट आता है। तो इंडेफिनिट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कौन सी होती है? डू या डज होती है। कौन सी होती है? डू या डज होती है। डू या डज तो लेंगे, लेकिन हम डू या डज किस में लेंगे? वो हम लेंगे हमारा नेगेटिव या इंटेरोगेटिव में। तो हम क्या लेंगे, पहले हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में क्या लेते हैं हम, एस या ई एस लेते हैं। ये जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है ये हमारी कौन सी है? बेस फॉर्म है। कैसी फॉर्म है ये? बेस फॉर्म है। तो हमने बोला जो प्रेजेंट का टेंस है हम इंडेफिनिट में लेंगे वो हम do से ले रहे हैं। किससे ले रहे हैं? Do से, क्योंकि डू हमारा इंडेफिनिट में आता है। और डू की फॉर्म कौन सी कौन सी होती है? हमने बोला वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बेस फॉर्म वाली या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो हमारी एस ई एस वाली। और जो हमारा नेगेटिव या इंटरोगेटिव में लेंगे वो क्या लेंगे हम, वो लेंगे डू की फॉर्म कौन कौन सी होती है? डू या डज होती है। क्या होती है? डू या डज होती है। तो डू या डज के साथ में हम क्या लेंगे? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। क्या लेंगे? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वो भी कौन सी वाली? बेस फॉर्म वाली। कौन सी लेंगे हम? बेस फॉर्म वाली लेंगे। उसके बाद में हमारा क्या आता है? कॉन्टिन्यूस। अब हम देखते हैं कॉन्टिन्यूस में क्या आता है। कॉन्टिन्यूस में हमारा बी की फॉर्म आती है, और बी की वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है? हमने पढ़ा है क्या, बी की वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है? Is M R. कौन सी होती है?
Is, M और आर, और उसके बाद में क्या आएगा, हमने पढ़ा है जो is M R होता है उसके बाद में हमारा हमेशा वर्ब की I N G form आएगी। हमेशा याद रखना जब भी हमारा is M R होगा तो वर्ब की क्या आएगी, हमारी I N G form आएगी। हम यहाँ से क्या पढ़ रहे हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्या, जब भी बी की फॉर्म होगी, जब भी बी की फॉर्म होगी उसके साथ में केवल दो ही वर्ब आ सकती है। यहाँ से ध्यान देना, जब भी बी की फॉर्म होगी केवल उसके साथ में वर्ब की दो ही फॉर्म आएंगी। कौन कौन सी, या तो वर्ब की I N G form आएगी, क्या आएगी वर्ब की I N G form, या वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। याद रखना जब भी हमारी बी की फॉर्म आएगी तो या तो वर्ब की I N G form आएगी या वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। जब भी वर्ब की I N G form आएगी तो हमेशा क्या होगा, कॉन्टिन्यूस। क्या होगा, कॉन्टिन्यूस। यदि वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी तो क्या होगा हमारा, वो पैसिव होएगा। क्या होएगा वो हमारा, पैसिव होगा। तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्या अगर वर्ब की हमारी I N G form आ रही है तो हमारा कॉन्टिन्यूस होगा, और अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है तो हमारा वो क्या होगा, पैसिव होगा। और आपको पता है जो हम यहाँ कॉन्टिन्यूस पढ़ रहे हैं मतलब वो एक्टिव में है, किसमें है वो हमारा एक्टिव में है। तो हमने इसलिए बोला है कि यदि हमारा is M R होगा तो वर्ब की I N G form हमेशा लगाना, वर्ब के साथ में I N G form हमेशा लगाना। अगला क्या हमारा परफेक्ट है, क्या है परफेक्ट है। परफेक्ट में हम देख लेते हैं, ये रहा हमारा परफेक्ट। परफेक्ट में क्या होता है, हैव होता है, और हैव की वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कौन सी होती है, हैज़ या हैव होती है। क्या होती है हमारी, हैज़ या हैव होती है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहीं से एक और इंपॉर्टेंट चीज़ क्या देखना, जो हमारा ये हैव की फॉर्म होती है, अगर ये हैव की फॉर्म हमारा हेल्पिंग वर्ब का काम कर रही है, कैसे काम कर रही है हेल्पिंग वर्ब का, तो इसके साथ में हमेशा क्या आती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। क्या आती है हमेशा, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। मतलब जो मेन वर्ब होगी वो क्या होगी, वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी। तो हैव के साथ में आप कुछ भी लिख सकते हो, हैज़, have, had, ये जब भी हेल्पिंग वर्ब का काम करेगी तो याद रखना इनके साथ में हमेशा क्या आएगी, वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो जैसे हमने बी के बारे में पढ़ा था ऐसे ही हम इसके बारे में पढ़ रहे हैं। यदि हमारी हैव की फॉर्म आए, क्या है, हैज़, have या हैड, ये सब हेल्पिंग वर्ब का काम करे तो इसके बाद में हमेशा क्या आना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी है जो मेन वर्ब की तरह काम करेगी। तो अब ऊपर भी देख लेते हैं हम अपना फिर से टेंस का चार्ट। हैज़ या हैव हमारी हेल्पिंग वर्ब है तो इसके साथ में क्या आएगी, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी जो हमारा किसका काम करेगी, मेन वर्ब का, और ये क्या होंगी हमारी हेल्पिंग वर्ब। उसके बाद में क्या हमारा परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है, क्या है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है। तो हमने क्या बोला, जो परफेक्ट कॉन्टिन्यूस हम यहाँ से देखते हैं, परफेक्ट में क्या होगा हमारा, हैज़ या हैव होगा, क्या होगा, हैज़ या हैव। तो हमने बोला परफेक्ट पहले लिखते हैं क्योंकि परफेक्ट में तो हमारा हैज़ या हैव आता है, तो हमने बोला हैज़ या हैव लिख दिया। उसके बाद में हमारा कॉन्टिन्यूस आएगा, क्या आएगा, कॉन्टिन्यूस। और कॉन्टिन्यूस में वर्ब की हैज़ या हैव के साथ में कौन सी फॉर्म आती है, पहले तो हम कॉन्टिन्यूस में देखते हैं कौन कौन सी फॉर्म होती है, is, am, are, was, were और बीन। और हैज़ या हैव के साथ में कौन सी आती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। और वर्ब की थर्ड फॉर्म बी की फॉर्म कौन सी होती है, वो होती है बीन। क्या होती है हमारी, बीन होती है। ये हमने पहले ही पढ़ रखा है और समझा भी रखा है अभी आपको। क्या जो हमारे कंटिन्यूस होता है उसकी बी की फॉर्म होती है वो होती है is, M, R, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है। वॉज या वर जो होती है वो हमारी सेकंड फॉर्म होती है, और बीन जो होती है हमारी थर्ड फॉर्म होती है। आपको ये पहले पता है क्या, यदि हमारी हैज या हैव आएगी तो उसके बाद में जो वर्ब होगी वो क्या होगी, वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी, और कंटिन्यूस में वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या होती है, बीन होती है। और उसके बाद में अगर हम मेन वर्ब लगाएं, क्या लगाएं, मेन वर्ब लाएं, तो बी के साथ में वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, तो थर्ड फॉर्म आती है या I N G form आती है। अगर हमारा कॉन्टिन्यूस हुआ तो I N G form आएगी, और अगर हमारा पैसिव हुआ तो क्या आएगी, थर्ड फॉर्म आएगी। तो हमारे यहाँ पैसिव तो नहीं, कॉन्टिन्यूस है, तो क्या लिखे हम, वर्ब की I N G form. तो हमने क्या लिखा, हैज have plus में बीन प्लस में वर्ब की I N G form. अगला क्या हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। पास्ट इंडेफिनिट टेंस में फिर से हम इंडेफिनिट में आ जाएंगे और इंडेफिनिट में हम क्या लाएंगे, वर्ब की सेकंड फॉर्म। क्या लाएंगे, वर्ब की सेकंड फॉर्म। और वर्ब की सेकंड फॉर्म हमेशा हमारी अकेली रहेगी। क्या रहेगी, हमेशा हमारी अकेली रहेगी। उसमें अगर हम नेगेटिव या इंटरगेटिव में लेते हैं तो हम क्या लाएंगे, डिड लाएंगे। नेगेटिव में हम क्या लाएंगे, डिड लाएंगे। और उसके बाद में क्या लाएंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लाएंगे। क्या लाएंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लाएंगे। और उसके बीच में नोट भी लगाते हैं हम, ठीक है। लेकिन याद रखना जब भी हमारा डिड आएगा तो क्या आएगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कौन सी होगी हमारी, बेस फॉर्म होगी। कौन सी होगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, हमारी बेस फॉर्म होगी। तो अगर हमारा नॉर्मल सेंटेंस आता है, मतलब अफर्मेटिव सेंटेंस होता है, तो वर्ब की सेकंड फॉर्म लाएंगे। यदि हमारा नेगेटिव टाइप का सेंटेंस होगा, मतलब इसके हाथ में डिड आ जाएगा, तो डिड के साथ में हम क्या लाएंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, जो हमेशा किस में रहेगी, बेस फॉर्म में रहेगी। अब अगला क्या है हमारा, कॉन्टिन्यूस है। कॉन्टिन्यूस में हम क्या देखते हैं, ये रहा हमारा कॉन्टिन्यूस। अब बी की फॉर्म सेकंड फॉर्म कौन सी होती है, बी की सेकंड फॉर्म कौन सी होती है, वो होती है हमारी वॉज या वर होती है। कौन सी होती है, वॉज या वर होती है। वॉज या वर तो हमारे आ गया। अब हमने बोला बी के साथ में वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, हमने बोला बी के साथ में वर्ब की दो फॉर्म आती है, एक तो I N G, एक वर्ब की थर्ड फॉर्म। वर्ब की थर्ड फॉर्म जो होती है हमारी वो पैसिव में आती है। वर्ब की I N G form जो आती है हमारी किस में आती है, कॉन्टिन्यूस में आती है। तो हमने बोला वर्ब की I N G form लाएंगे, तो हमने वर्ब की I N G form ला दी। उसके बाद में परफेक्ट में आते हैं। परफेक्ट में हमने क्या बोला, परफेक्ट में हमारी हैव की वर्ब की सेकंड फॉर्म कौन सी होती है, वो बोला हमने हैड होती है। कौन सी होती है हमारी, हैड होती है। उसके बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। उसके बाद में परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में आया। परफेक्ट में कौन सा आएगा हमारा, परफेक्ट में पहले परफेक्ट आएगा। परफेक्ट क्या है हमारा, हैड है। उसके बाद में कॉन्टिन्यूस में हम जाएंगे तो क्या आएगा, हैड के साथ में कौन सी फॉर्म लगती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है। उसके बाद में बीन के साथ में क्या लगता है, या तो वर्ब की I N G form या वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो I N G form में हम क्या लिखेंगे, कॉन्टिन्यूस लिखना है तो हम क्या लिखेंगे, I N G form. Verb की थर्ड फॉर्म क्यों ला रहे, क्योंकि ये पैसिव नहीं है हमारा, वो कॉन्टिन्यूस बन रहा है, ठीक है। उसके बाद में हमारा क्या है, फ्यूचर है। क्या है, फ्यूचर है। तो याद रखना है जब भी फ्यूचर आए तो हमेशा will cell जरूर आएगा। क्या आएगा, विल या सेल जरूर आएगा। और विल या सेल आया तो इंडेफिनिट में क्या होता है हमारा, याद रखना हमने भी बताया था क्या, जब भी हमारा कोई भी मॉडल आता है तो हमेशा क्या आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी कौन सी होगी हमारी, बेस फॉर्म होगी। कौन सी होगी हमारी, बेस फॉर्म होगी, जो बिना एस या एस के आएगी। उसके बाद में हमारा क्या आएगा, कॉन्टिन्यूस आ रहा है। कॉन्टिन्यूस में हम क्या देखते हैं, विल या सेल तो बिल्कुल आएगा, सबसे शुरुआत में विल या सेल ही आएगा। उसके बाद में कॉन्टिन्यूस में देखते हैं विल या सेल लग रहा है। उसके बाद में हमारी कंटिन्यूस आनी है, तो कॉन्टिन्यूस में क्या होता है, बी की फॉर्म आएगी। और बी की फॉर्म will या सेल के साथ में कौन सी आएगी, वो बेस फॉर्म आएगी। और बेस फॉर्म कौन सी होती है, बी होती है। क्या होती है, बी होती है। और फिर हमें पता है बी के साथ में वर्ब की या तो थर्ड फॉर्म आती है या I N G form, तो हम कौन सी लेंगे, I N G form. बिल्कुल सही कहा आपने, कौन सी लेंगे, I N G form, क्योंकि थर्ड फॉर्म तो हमारी पैसिव में आएगी। अब हमारा क्या आ रहा है, परफेक्ट आ रहा है, तो हम लिखेंगे फिर से विल या सेल। क्या लिखेंगे हम, विल या सेल लिखी। उसके बाद में परफेक्ट में क्या होता है, हमारी बेस फॉर्म होती है। बेस फॉर्म कौन सी होती है हमारी, हैज या हैव। तो हमने याद रखना, हमने क्या बोला था कि जो हैव होती है वही हमारी बेस फॉर्म होती है, हैज हमारी कभी भी बेस फॉर्म नहीं होती। तो जब भी विल या सेल लिखो तो उसके साथ में हैव ही लिखना, हैज मत लिखना। और हैव के साथ में फिर कौन सी फॉर्म आती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। कौन सी आती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म। उसके बाद में क्या हमारा परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है, तो हम पहले तो विल या सेल तो जरूर लिखेंगे, will cell लिखा।
उसके बाद में हमारा परफेक्ट आया तो परफेक्ट में हम क्या लिखेंगे, हैव जरूर लिखेंगे, तो हैव लिखा। उसके बाद में हमारा कंटिन्यूस आया तो हैव के साथ में कंटिन्यूस में क्या आता है, बीन आता है। क्या आता है, बीन आता है। और बी के साथ में वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है हमारी, I N G form आती है। क्या आती है, I N G form. तो हमने अपना यहाँ से टेंस का चार्ट प्रिपेयर कर लिया। हमने ये याद नहीं करा है, हमने ये कुछ भी ऐसा लर्न नहीं करा है, हमने क्या करा है, इसे खुद प्रिपेयर कर रहा है नीचे इन सब चीज़ों को देख के, ठीक है। बी कंटिन्यूस होता है, do indefinite होता है, और हैव जो होता है हमारा परफेक्ट होता है। और उसके बाद में हमने ये भी देखे थे बी वर्ब की I N G form या वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, और जो हैव होती है वो वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ ही आता है। तो इससे हमारी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो ये टेंस के चार्ट एक बार आप खुद बना के देखिएगा, अगर आपसे ये बन जाते हैं इन सब फॉर्मेटों को लेके, जो भी हमने पढ़े हुए हैं इन सब फॉर्मेटों को लेके अगर आपके टेंस के चार्ट बन जाते हैं तो आपको ये कभी नहीं भूलोगे, आप कभी याद नहीं पड़ेगा ये जैम के साथ वाई एन जी, बी के साथ ये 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 आप सब भूल जाओगे। आप आराम से अपने कंटिन्यूस या परफेक्ट या परफेक्ट कंटिन्यूस या इंडेफिनिट आराम से बना सकोगे आप इसके चार्ट को, ठीक है। और इसे चार्ट को बनाने की जरूरत भी नहीं है आपको, ये आपके हमेशा के लिए दिमाग में रह जाएंगे। अब हम आगे क्या बताना चाह रहे हैं, नंबर वन, जैसे मैंने लिखा Hari will have been arrested, हमने बोला Hari will have been arrested. तो सबसे पहले तो मुझे ये बताएं इसमें क्या गलत है। इसमें हरी गलत है, विल गलत है, हैव गलत है, बीन गलत है, अरेस्टेड गलत है। तो हमने बोला इसमें कुछ भी गलत नहीं है। क्या गलत नहीं है इसमें? कुछ भी गलत नहीं है। जो अरेस्टेड है वो क्या है, हमारी मेन वर्ब है। क्या है? मेन वर्ब है, ठीक है। और कैसी वर्ब है ये? हमारी एक्शन वर्ब है। क्या है? हमारी एक्शन वर्ब है। जो बी है, क्या है, जो बीन लग रहा है वो क्या है हमारी, वो बी के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म है। क्या है? बी के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म है। तो मतलब ये जो है ये पैसिव में चल रहा है। किस में चल रहा है? पैसिव में चल रहा है, ठीक है। तो बी के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म हमारी सही लग रही है। उसके साथ में क्या लग रहा है हमारा? हैव लग रहा है। क्या लग रहा है हमारा? हैव लग रहा है, जो क्या दिखा रहा है? परफेक्ट दिखा रहा है। क्या दिखा रहा है? परफेक्ट दिखा रहा है। उसके पहले क्या लग रहा है हमारा? विल लग रहा है। क्या लग रहा है? विल, जो हमारा क्या दिखा रहा है? टेंस दिखा रहा है, जो क्या है? फ्यूचर का टेंस है। और हरी क्या है? हरी हमारा सब्जेक्ट है। हरी हमारा क्या है? सब्जेक्ट है। एक चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा, यदि हम यहाँ पे बीन को काट दें, किसको काट दें? बीन को काट दें, क्या ये सेंटेंस हमारा सही है? तो हम बोलेंगे हाँ बिल्कुल हमारा सेंटेंस सही है। इससे क्या होगा कि हम बोलेंगे फिर Hari will have arrested, Hari किसी को अरेस्ट करेगा। अब यहाँ पे जो हरी होगा वो क्या होगा? वो एक्टिव हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हरी यहाँ पे एक्टिव हो जाएगा अगर हम इस बीन को काट दें। अगर हमारा ये बीन वैसे का वैसा रहेगा तो हमारा क्या होगा? पैसिव होगा। अगर बीन हमारा कट जाता है, बीन कट जाता है तो हरी एक्टिव हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक्टिव हो जाएगा। मतलब हरी किसी को अरेस्ट करेगा।
लेकिन यदि हम बीन ना काटें तो हरी पैसिव रहेगा, मतलब हरी को अरेस्ट किया जाएगा। तो यहाँ से हमने समझा कि किस तरह से हम अपने टेंस के लेक्चर को आगे बढ़ाएंगे और बेसिक्स चीज़ें समझेंगे। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हमारे लेक्चर से आपको कुछ फ़ायदा हो रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा और इसको शेयर भी ज़रूर करिएगा। तो आगे हम टेंस के साथ में और बढ़ेंगे। एस एस बी क्लासेस की सेवा यहीं पर समाप्त हुई। धन्यवाद।